कि शुर्दी रस्वर्चो में दुन लोगों की विद्वुर्मा आज आप पाच पी कठ्थ्या की किताब हिंदी किताब से एक नई कभी का आलोचना करेंगी उससे पहले हम फोल प्लास में आलोचना की ती नीम का पर उसकी वार्या में फूरी से अपसमें बाचित कर लेते हैं नीम का पेंड हमारे लिए कितना फाइदा मंद है और हमारे जीवन में उसका महत्वा कितना है वो सब्भाप इस विसरे से जान चुके हैं इसलिए हम हमारे चाबो ओड जो पेड़ पोड हैं उनकी रखवादी करेंगे और हमारे जो बाग वभी में पेड़ तो भूपि उगाई करेंगे हर किसी को यह सलाइद ओंगे कि वह अपने बागीचे में नीम का पेड़ हो चाहिए जो भी पेड़ हमें कि लाउत देंए वाले हार वो पेड़ की रखवाली करें Sweet तो आज हम इन्हे किताब से एक छोटी सी कविता है जो कि हमारे सिख्या के बारे में हमें सोचित कर देए प्रस्तुत कविता में जीवन में सिख्या का क्या महत्तो है बताया गया है मनुष्य बिना सिख्या के जीवन में उन्नते नहीं कर सकता है तो हमारे जीवन में सिख्या की क्या भूमिका है अगर हम पढ़ाई लिखाई नहीं करेगे तो उससे हमें क्या हानी पहुंचेगी या फिर हमारे जीवन में उससे क्या लुक्सान पहुंचेगा इसके बारे में प्रस्तुर कभिता में हमें सुचित किया गया है कि सिख्या एक ऐसी चीज है जो हमें हमारे अंदर से या फिर हमारे चारों जो परीवेस हैं उसमें केसे हम बड़ों का संबान करें, छोटों का आदर करें, और हमारे अंतनीजित गुरों का कैसे हम अवलोकन करें. और हमारे जो सारे ज्यान है, अगर हम सिर्फ लिखाई पढ़ाई करेंगे, तो वो हमारे सिख्या को सही माइने नहीं देख. सिख्या के ऐसी चीज है जो हमें पड़ाई लिखाई में अगे लेता है और उसके साथ साथ हमारे संस्कारों को हमारे नियोगों को हमारे उसूलों को आगे बढ़ने में मदद करती हैं अगर हम सिख्या को इस दिशा में सही उपयोग करेंगे तो सायद हमारी सिख्या को पूरूनता प्रात भोगी और हम हमारी जीवन में हर एक प्हले में हर18 रास्ती में खुद को अचछे से साथ पर सकेंगे और हमारा जीबन शुक्मायग होगा और हमसे सब को लाब मिलेगा ना हिन हमसे कोई लुखी होगा तो सिख्या हमें ये सिख्या देती है कि हमें ऐसी सिख्या लाब करनी चाहिए जो की औरों के काम आ सके और औरों की मदद करके उनको सही दिसा में लेख सके तो देखतेаты ही क्या इसका विदत में पताये रहाँ है। बहुत जरूरी होती सिख्या, सारे अउन्ध होती सिख्या, बुद्धी हिनको बुद्धी देती, अज्यानी को ग्यान तेता . तानेटे कोंडेएजी? ना, बहुत जरूरी होती सिख्या, सारे अगोन थोती सिख्या, बुध्धी विनको बुध्धी देटी अग्यानीको mnie तलामरेड़ी एल बुटिय git पाराडव दाईजी कोंडबहुत जरूरी होती सिख्या सिख्ख्याता आम पाई बहुत जरुगी अटे, आभसे पुर्णे, सारे अध्वन धोती सिख्ख्या, सारे अभण, आम वित्तरिती बा, समस्त प्रकराब्यकार, अभण, अधुर्भूण को कणकर थाई, परिमार्जित करते है, आम पो भलबाटरे, परिचाड़ेता करते है, आव अमरो संस्कारों को परिमार्जित करिता है, आव अमरो सिख्ख्याता जो बढ़ी है इतिमों, आमरो संस्कारों, आमरो चानी चणो नों, अचारव्यबाहरों सैटा, पुड़ा पोरिच्कारों, औरी प्रकास पाये जे, प्रकुर्दरे पिगाटे, सिख्ख्यतों, ही ताले बहुत जरूरी होती सिख्या, सारे अगुण धोती सिख्या, बुद्धी हीनको बुद्धी बेपी, अग्यानीको ज्ञाने, ताले कोड़ारो ना सिख्याटा एमिती को पर्दानों जिवुटा की, आम होजी पोरेरे निहाती प्रोय जला, आको आमें बात देले, आमें प्रोय जलानी आठे, आओ आवासे को आठे, आओ ये कोड़ भाईधै आमों को पोजे है, जहाजे कोड़े, लेक्षिवा बात पटिए उसाँ, आओ भूर, आओ भूर मैं कोड़, अब भूर मैं कोड़, अब भूर मैं होजी दुर्धूर अओक अबदा, बददूर, बद दुर्भूर। ताले कोड़। बहुत जरूरी होती सिख्या, सारे अभूर्ज होती सिख्या, बुद्धी हिनको बुद्धी जेती अग्या नेको ग्यानता। ताले कोड़। आना आमरो सिख्या तानीहाती जरूरू मिलेटे, जेकि आमको सुखणिता परिमार्जिताउ, समस्कार केमिदिया, बुद्धी अमेरे निजबीत्तरे करिवालों किन्ती सौमार्पकृ किन्ति आदल करिवा, तान निजरों व्यवार्भूकी परिमार्जिता प पिगो कोड़िए अभूनम पूलकुल ह mois तो कहा दो और भूधिन खेल नonen आपहलेगे असमास्त अभूनम टलुणम पूलकुल हो इक इन थाजने समस्त अभूनम् – अभूल्म रयाकी धिता, रया उन्हें भूनम डुद्धिने तर जब बुद्धी इन लोगों माने अचन्दी तांकर अगुण मुद्ध बीचार करिवा लख्यमतली, जदी सिख्या को आगा सट्टिक बादर बहारा करिवा, ताले से अमुद्ध करिवो, ना बुद्धी प्रदान करिवा, आउ समस्त प्रकर अगपुणा को मनिसमध्यर अगपुण मात्विवों को धुरो करिवा, और ग्यानी को ग्यान देटा, ज़िस्दे शुदर जादा जीवन, सिख्या पाकर ही हम बन पाते एक सच्चेइचा, ताले कोड़े लाग सिख्या है एचा अमुद्धन, जहरा मुद्धी खुडोना लखाई अमुद्धन, जहरा मुद्धन, जहरा मुद्धन, पुणोसे तुडो लाइता, परिवर्ते आमेंकी जत्ते टॉंक्टा कोईसा देल्ले भी, सिख्या ना स्वान पेट करिवा, नहीं, शिख्या है एसा अमुद्धन, जिस्से सुदर जाता जीवन, सुधर माले कोड़, सु सुधर जाता जीवन, सिख्या पाकर ही हम बन पाते है, एक सचेल छा, ताले सिख्या आमको कोड़ कोरे, जदी आमें सटी बड़ता के सिख्या एगो, येको अमुद्धन, जहरा को आमको परजन करिया पाई, बहुत कोठी नो परिश्रम होरे, आग पोड़े को, बहुत समयो आमको एठी पाई दबागो कोड़ है, जिस्ते सुधर जाता जीवा, जदी आमें सिख्या पाकर ही हम बन पाते हैंग सचे इंचा, ताले आमें जदी दिन चोंगो निज्यो भीतेरे आमें परिवा, ता सधु पोजोगो कोड़ी परिवा, ताहने पोड़ता हम जीवो रटक ना सुधर जीवा, पोड़ी मार्ज जीवा, सुधर जीवा, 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 जी समस्ता अब उलको धोईगरी परिष्कर परिए आमागो उद्धी दवा आगो जार्गरागी सही अमुलियर दोधन को आविटेवहार परिए कोण कोई परिवा आमागो जीबन को सुधारे परिवा जादी मनिसा मुटे चाटिंग वड़करिया कीछी लेखा बड़ा से किनिकी कि सिख्यार कोनोसे धारा आता रमधीर नाहीं, तानले कोणों को ना से कोनोसे खेत्बरेर benware नी जोगू, परिवासे को औरिवारीबन आहीं अधिकारोंका ज्ञान देतें शिख्या सेही बन सकते हैं कर्तव्य कर्टाव दें लगें टाहिक फारवं होई में चीय पहलो सिरद में टाहिक हो चिसरद क्तम काउसाई हो अमें नुसी केढ़ परिदेगें होो समाझ रे की पोडों करीबाद आमारो और से भीत शेहर है आमें ज्मा भारक देश-क ताले एई जदी आमने इउसीख्या पुण करिवा निए प्रहण करिवा तार सट्टी उपजग करिवा ताहले से आमर कुण करिवा ना आमजीबन को संकारीता परिवार्जीता सुंखळीता करिवा सहीता आमर को उननाथियर शिक्षराणको आगेहिन आप आउ आव आमको पुडि प्रक्रोथ पोणिस्या थावरे बढ़ी प्रोई प्रोई करे सभाएको हैवगको ताध्रा प्राज़ा ना आमर कॉट्टब बधु बधु वोधाई टैंको फुझीपारीवान बोज कराते हैं अबगत करें कर्तब्य अमरे संसरबामे अमरे जल्मों हुँ मेरे जल्मों हीचिए अमरे जाणी परिली आमको सिश्टब्य अर्तब्य अबजी शान ना परें अमरे समस्ता अब्रभुनो को करी वाला काड़ी है आमको परिस्कर करी आमको अम्मोन्य धोन खागरी सिख्ष्या को ब्रधान परिता याओ अमेरिकान अनिज़ जिबन को परिमान जित्त करिके ला सुखड़ित करिकी के परियागुको आगेवा सेखिसर आमको से धाड़ा देखे ताले सिख्या सेही बन चुकता है भारत देश महान ताले जद्धी भारत वर्सार समस्त नागरिकों पिलाठारव अरंबकरी ब्रुधावस को लोकापट जांता समस्त जदी सिख्यास्त अरड़े निजरो सिख्या को सठ्थीक भावरे कोड़े काई मेर ना भार्मान परिता अपोज़व करिपाईखे ताले भेता कणोगों आप भारत वर्सार समस्त नागरिकों समस्ती कंदागी उ무ुभाव कोड़े कोड़े काभरे नागरिकों तले अब भूद दोती सिख्या, सारे गोव अब गुदूती सिख्या, कुद्धी इंखो कुद्धी बेती अग्यालिको अग्यान सिख्या है ऐसा अभूल गत्रां जिसके सुधर जाता जीवाँ, सिख्या पातर ही हम बन पाते हैं एक सब चे इंचा, कर्तब्रों का बोध कराता है, कराती अधिकारों का ग्यान सिख्या से ही बन सकता है भारत देश महाँ ताल एक तेला कोड़ां आपरों एक कपी तर केत्मुणियें कठी न सब्तों, जो टाकी तुनननाने कणकोरिबा, आतों कठी बने रख्टीबा, तासे बाखातारीम लेख्यीबा, आओ कणकोरिबा एक कपी तर लेख्याबरें भसीबा, तारण तुम्हाँ परिख्यारें, जो तो बड़े, एक निसे बासिबा, वो एक तर कपी तर कोटी लाइन देती हो, ता तेलों पिच्छी बटे हो सब्तों छाड़ जाएजिबा, ताल देजी बड़ां, बहत जरुबी होती सिख्या, सारे ड्यास दोती सिख्या, तालने सेटिबोटें ग्यार देनेची, जीवन में बहुत जरुबी चीज है, जीवन में बहुत जरुबी चीज है, सिख्या, जो किये हमारे सारे अपने पोट्मोती है, और आमें पोट्मोती है, और आमें जीवन में बहुत जरुबी चीज है, ता जीवन में बहुत जरुबी चीज है, सिख्या, जो किये हमारे सा आपना पूदी है और आमें एक सचे मानुस के उसाब से सारी धुनिया में परिचित करते हैं। सिख्या बुद्धि हिन और और ऑग्यान को तरहाँ करता है। किस अमुल्यधन से जीवन सुधर जाता है। किसका बोद करती और किसका ज्यान करती है। सिख्या कब तो उपना बहुत कराती है और अधिकारों का ग्यान देती है भारत देश से कैसे महान बनेगा अगर हर कोई सिख्या को अपने जीवन का मुर मंत्र रुप से गहां करेगा तो भारत बर्ष महान बन सकेगा इस दो लेकिना लेकिना बनस्कार करि ते जीवऔर सिख्या सिख्या इस गिसे कोई सिख्या कि समय बनस्क आपारत रुप म本ता बना सकेग Olympics कि भारत बना स्वा़्बर से दे रुप से से अगर लोहось के भार सबस्क्राइब कर दो, दो जब करें, बेखने के लिए सबस्कें, आते हाब आगे मेले सीजे उडेले